आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Hello guys, so let us solve the given problem. क्या बोला है हमें स्टेट करना है Wien's displacement law क्या होता है और फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics क्या होता है। गाइस अगर हम बात करते हैं Wien's displacement law की, तो Wien's displacement law basically black body radiation पे बेस होता है। और Wien's displacement law क्या बोलता है, क्या सजेस्ट करता है, let us understand. तो हम बात किए Wien's displacement law की, तो Wien's का displacement law क्या होता है कि किसी भी ब्लैक बॉडी की जो इमिसिव पावर होती है गाइज, यहाँ पे हम बात करते हैं कि suppose emissive power of a black body, अगर हम इसकी स्टेटमेंट को राइट डाउन करें तो we can say that so Wien's law state that according to this law wavelength for which emissive power of a black body is maximum is inversely proportional to absolute temperature of black body. तो गाइज अगर हम इसके मैथमेटिकल एक्सप्रेशन को लिखें तो we can say that जो हमारा लैम्डा मैक्सिमम होता है इसका टेम्परेचर के साथ जो प्रोडक्ट होगा वो कांस्टेंट आता है गाइज, और यहाँ पे कांस्टेंट को बोलते हैं Wien's constant. Suppose we can say that lambda maximum T equal to V, V is our Wien's constant. और अगर हम इसके ग्राफिकल एनालिसिस की बात करें तो ग्राफिकल एनालिसिस इसका कैसे होने वाला है, let us understand. अगर हम वर्टिकल एक्सिस और हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे रिप्रेजेंट करते हैं कि वर्टिकल एक्सिस पे हमारा emissive power of black body that E B, हमने emissive power of black body को शो किया है, और हॉरिजॉन्टल एक्सिस पे हमने वेवलेंथ लैम्डा को रिप्रेजेंट किया है। तो गाइस यहाँ पे जो ग्राफ बनता है वो ग्राफ अगर हम सिंपल अगर ड्रॉ करें तो ये ग्राफ हमें क्या बताता है, ग्राफ हमें ये बताता है कि किस तरीके से ब्लैक बॉडी की जो इमिसिव पावर है वो वेरी करती है। तो अगर हम इसके ग्राफ को रफली ड्रॉ करने की कोशिश करते हैं, सपोज that ये हमारे किसी एक वेवलेंथ के लिए हो गया और फिर किसी दूसरी वेवलेंथ, किसी दूसरे टेम्परेचर के लिए ये हमारा जो ग्राफ बनने वाला है समथिंग लाइक दिस। तो गाइज हम किसी दो पार्टिकुलर टेम्परेचर के लिए अगर हम बात करें तो सपोज अगर हम फर्स्ट वाले ग्राफ का टेम्परेचर टी वन बोल दिए और सेकंड वाले कर्व का टेम्परेचर टी टू बोल दिए, तो गाइज यहाँ पे हम क्या देखने को पा रहे हैं, if T two is greater than T one, अगर टी टू टी वन से ज़्यादा है तो उस केस में जो हमारा मैक्सिमम पीक है रेडिएशन का मैक्सिमम वो लेफ्ट में शिफ्ट हो रहा है। इसका मतलब जो हमारा लैम्डा मैक्सिमम है गाइज वो क्या हम देख पा रहे हैं कि जो टेम्परेचर हमारा गाइज ज़्यादा है, उसका लैम्डा मैक्सिमम क्या है, कम है। तो यहाँ से ये चीज़ वेरीफाई हो गई according to Wien's law of displacement. अब गाइज यहाँ पे हम बात करते हैं हमारा नेक्स्ट जो क्वेश्चन है thermodynamics का फर्स्ट लॉ क्या होता है। तो thermodynamics के फर्स्ट लॉ की गाइज अगर हम बात करते हैं तो thermodynamics का फर्स्ट लॉ बेसिकली हमारे किसके बारे में बताता है, हम वो देखते हैं कि thermodynamics का फर्स्ट लॉ एनर्जी कंजर्वेशन के बारे में बताता है। That is the first law of thermodynamics. तो फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics का स्टेटमेंट क्या होता है, फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics. तो according to first law of thermodynamics यहाँ पे एक नई क्वांटिटी का जन्म होता है जिसको बोलते हैं चेंज इन इंटरनल एनर्जी। इसको हम एक डायग्राम से समझने की कोशिश करते हैं, देन, देन हम इसका स्टेटमेंट राइट डाउन करते हैं। एक सिंपल सा हमने डायग्राम बनाया है। इस डायग्राम में हमने एक कंटेनर पे गाइस क्या लिया है, कंसीडर किया है। एक कंटेनर पे, क्लोज कंटेनर पे हमने लिया है एक गैस और नीचे से हमने हीट सप्लाई करना शुरू किया है और जैसे ही गैस को हमने हीट दिया तो गैस के मॉलिक्यूल्स की इंटरनल एनर्जी में चेंज होगा। हमने क्या देखा कि गैस के मॉलिक्यूल्स का टेम्परेचर बढ़ा, इंटरनल एनर्जी बढ़ी और यहाँ पे जो इसका हमने बोला कि अपर पोर्शन था ये मूवेबल था। सपोज ये पिस्टन सिलेंडर अरेंजमेंट भी कंसीडर करते ऐसा कर सकते हैं। और थोड़ी देर में हमने गाइज क्या देखा, इसका जो पिस्टन का पिस्टन था उसमें कुछ डिस्प्लेसमेंट हुआ, that is the X amount of displacement. तो इस तरीके से गाइज हमें क्या पता चला कि किसी भी सिस्टम को जो दी गई एनर्जी है, दी गई हीट है, वो दो पार्ट में गई। एक तो सिस्टम के अंदर की एनर्जी को बढ़ाने में that change in internal energy plus system के द्वारा किए गए वर्क में दैट इज द डब्ल्यू। तो this is the mathematical form of first law of thermodynamics. अगर हम इसको इनफाइनाइटली स्मॉल एलिमेंट के लिए लिखना चाहते हैं तो we can say that del Q equal to D U plus del W. Guys यहाँ पे डेल क्यों लिखे हैं, इसका मतलब ये होता है कि हीट और work these are two path function, इसलिए उनके चेंज को हम डेल से दिखाते हैं। इंटरनल एनर्जी पॉइंट फंक्शन है, इसलिए हम उसको किससे रिप्रेजेंट करते हैं, परफेक्ट डिफरेंशियल डी से रिप्रेजेंट करते हैं। तो गाइज यहाँ पे अगर हम इसकी स्टेटमेंट की बात करें तो स्टेटमेंट इसका हम क्या लिखेंगे, स्टेटमेंट अगर हम इसकी बात करें तो we can say that according to first law of thermodynamics we can say that the change in internal energy is equal to difference of heat given to system and work done by the system between two equilibrium positions या states.
जैसा कि गाइज हमने इसकी इनिशियल पोजीशन ए बताया, फाइनल पोजीशन बी बताया, तो ए और बी को हमने इक्विलिब्रियम पोजीशन बोला है। मतलब यहाँ पे हमारा जो सिस्टम है थर्मल इक्विलिब्रियम में होगा, थर्मोडायनेमिक इक्विलिब्रियम में होगा, नेट फोर्स भी बैलेंस होगा और टेम्परेचर भी बैलेंस होगा। तो ए और बी के बीच में जो चेंज इन इंटरनल एनर्जी हुआ, which can be written as delta U equal to heat given to the system Q and work done by the system. तो इस तरीके से यहाँ पे एक नई प्रॉपर्टी का जन्म हुआ जिसे हम इंटरनल एनर्जी बोलते हैं, jet change in internal energy. This is the basically statement of first law. और अगर हम नोट करके यहाँ पे एक पॉइंट मेंशन करें कि हमारा जो thermodynamics का फर्स्ट लॉ होता है ये इसको बताता है कि हीट कहीं भी, एनर्जी कहीं भी हमारी डिस्ट्रॉय नहीं होती, that is the energy conservation. तो first law is based on the conservation of energy. तो we can say that first law is based on conservation of energy. Heat एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में कन्वर्ट होती है, ना तो डिस्ट्रॉय होती और ना ही क्रिएट होती। That is based on the conservation of energy. और यहाँ पे हमारे पास एक प्रॉपर्टी आई, वी कैन से, तो दूसरा पॉइंट हम लिख सकते हैं internal energy is introduce here, that we can say change in internal energy, change in internal energy जो नई प्रॉपर्टी है वो यहाँ पे इंट्रोड्यूस हुई है। Change in internal energy is introduce here. तो गाइज यहाँ पे हमने कंसेप्ट को समझा फर्स्ट लॉ और Wien's law of displacement.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।